दोस्तों गाएं के अंदर सभी देवी देवताओं का निवास माना जाता है तो आप सुभा जो पहली रोटी बनती है वो अगर गाएं को खिलाते हैं तो देवी देवताओं का आशिरवाद मिलता है गाएं को गुरु ग्रह के साथ जोड़ा गया है याने ब्रहस पती ग्रह के साथ इसलिए गुरुबार के दिन गाए को रोटी पर एक चुटकी हल्दे डाल कर खिलाएं तो सुख संपत्ति धन और एश्वर्य बढ़ता है ये तो था दोस्तों कि आपको गाए को क्या खिलाना चाहिए लेकिन गाए को क्या नहीं खिलाना चाहिए चलिए अब हम इस बारे गाए को खिलाते हैं तो ऐसा नहीं करना चाहिए ये गौ माता का अपमान है